नमस्कार दोस्तों, Radio Hindustan से मैं सुनाने जा रही हूँ कहानी फिर से। ये कहानी है तेनालीराम की। तेनालीराम जो कि अपने युग में बहुत ही प्रचलित थे। भारत में ऐसे कई महान ज्ञानी हुए हैं जिनकी बुद्धिमत्ता का लोहा हर किसी ने माना है। उनके व्यक्तित्व व चतुराई से जुड़े किस्से पर हर किसी ने प्रभावित किया है। भारत के इतिहास में ऐसे ही शख्स हुए हैं जिनका नाम है तेनालीराम। तो सुनेगा ये दोस्तों तेनालीराम की दूसरी कहानी। पहली कहानी मैंने कीमती साड़ी सुनाई थी, ये है दूसरी। तेनालीराम हर बार अपने दिमाग का इस्तेमाल करके ऐसा कुछ करते थे कि विजयनगर के महाराज कृष्णदेव दंग रह जाते थे। इस बार उन्होंने एक तरकीब से राजा को अपने फैसले पर दोबारा विचार करने को मजबूर कर दिया। सुने कैसे? हुआ यूँ कि एक बार राजा कृष्णदेव किसी काम के चलते कश्मीर चले गए। वहाँ उन्हें एक सुनहरे रंग का खिलने वाला फूल दिखा। वो फूल महाराज को इतना पसंद आया, इतना पसंद आया कि वो अपने राज्य विजयनगर लौटते समय उसका एक पौधा अपने साथ लेकर आ गए। महल पहुँचते उन्होंने माली को बुलाया। माली के आते ही महाराज ने उसे कहा, देखो, इस पौधे को हमारे बगीचे में ऐसी जगह लगाना कि मैं इसे अपने कमरे से रोज देख सकूँ। इसमें सुनहरे रंग के फूल खिलेंगे जो मुझे काफ़ी पसंद है। इस पौधे का काफ़ी ख्याल रखना, अगर इसे कुछ हुआ तो तुम्हें प्राण दंड भी मिल सकता है। माली ने सिर हिलाते हुए राजा से पौधा लिया और उनके कमरे से दिखने वाली जगह में उसे लगा दिया। दिन रात माली इस फूल का खूब ख्याल रखता। दिन जैसे ही बीतते गए उसमें सुनहरे फूल खिलने लगे। रोज राजा उठते ही सबसे पहले उसे देखते, फिर दरबार में जाते। अगर किसी दिन राजा को महल से बाहर जाना पड़ता तो उस फूल को न देख पाने के कारण उनका मन बहुत दुखी रहता। एक दिन जब राजा उस फूल को देखने गए, अपनी खिड़की पर आए तो उन्होंने देखा वो फूल दिखा ही नहीं। तभी उन्होंने माली को बुलवाया। महाराज ने माली से पूछा, वो पौधा कहाँ गया? मुझे उसके फूल क्यों नहीं दिख रहे हैं? जवाब में माली ने कहा, साहब, उसे कल शाम को मेरी बकरी खा गई। इस बात को सुनते ही उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच गया। उन्होंने सीधे राजमालिक को दो दिन बाद मौत की सजा सुनाने का आदेश दे दिया। तभी वहाँ सैनिक आए और उसे जेल में डाल दिया। मालिक की पत्नी को जैसे इस बारे में पता चला, वो दरबार में राजा से फरियाद करने पहुँची। गुस्से में महाराज ने उसकी एक बात ना सुनी। रोते रोते वो दरबार से जाने लगी। तभी एक व्यक्ति ने उसे तेनाली रामा से मिलने की सलाह दी। रोते हुए माली की पत्नी ने तेनाली रामा को अपने पति को मिली इस मौत की सजा और उस सुनहरे फूल के बारे में सारी बात बताई। उसके सारी बात सुनकर तेनालीराम ने उसे समझा बुझाकर घर भेज दिया। अगले दिन गुस्से में मालिक की पत्नी सुनहरा फूल खाने वाली बकरी को चौराहे में ले जाकर डंडे से पीटने लगी। ऐसा करते करते बकरी अधमरी हो गई। विजयनगर राज्य में पशुओं के साथ इस तरह का व्यवहार करना मना था। इसे क्रूरता माना जाता था। इसलिए कुछ लोगों ने मालिक की पत्नी की इस हरकत की शिकायत नगर कोतवाल को कर दी। सारा मामला जानने के बाद नगर कोतवाल के सिपाहियों को पता चला, यह सब मालिक को मिले दंड की वजह से वो गुस्से में कर रही थी। यह जानते ही सिपाही इस महल, सिपाही इस मामले को दरबार में ले गए। महाराज कृष्णराज ने पूछा कि तुम एक जानवर के साथ इतना बुरा व्यवहार कैसे कर सकती हो? ऐसी बकरी जिसके कारण मेरा पूरा घर उजड़ने वाला है, मैं विधवा होने वाली हूँ और मेरे बच्चे अनाथ होने वाले हैं, उस बकरी के साथ मैं कैसा व्यवहार करूँ राजा? माली की पत्नी ने जवाब दिया। राजा कृष्णराज ने कहा, तुम्हारी बातों का मतलब मैं समझ नहीं पाया। ये बेजुबान जानवर तुम्हारा घर कैसे उजाड़ सकता है भला? उसने बताया, साहब, ये वही बकरी है जिसने आपके सुनहरे पौधे को खा लिया था। इसकी वजह से आपने मेरे पति को मौत की सजा दी है। गलती तो इस बकरी की ही थी, लेकिन सजा मेरे पति को मिल रही है। सजा असल में इस बकरी को मिलनी चाहिए थी, इसलिए मैं इसे डंडे से पीट रही थी। अब महाराज को यह बात समझ में आई कि गलती माली ने नहीं की, बल्कि बकरी ने की थी। यह समझते ही उन्होंने माली की पत्नी से पूछा कि तुम्हारे पास इतनी बुद्धि आई कैसे? इस तरह से मेरी गलती के बारे में समझा सको। उसने कहा कि महाराज, मुझे रोने के अलावा कुछ भी नहीं सूझ रहा था। यह सब मुझे पंडित तेनालीराम ने ही समझाया है। एक बार फिर राजा कृष्ण राज राय को तेनालीराम पर गर्व महसूस हुआ और उन्होंने कहा कि तेनालीराम, तुमने मुझे एक बार फिर बड़ी गलती करने से रोक दिया। यह कहते ही महाराज ने माली का मृत्यु दंड का फैसला वापस लेते हुए उसे जेल से रिहा करने का आदेश दे दिया। साथ ही तेनालीराम को उनकी बुद्धि के लिए पचास हज़ार स्वर्ण मुद्रा उपहार में दी। तो कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? कहानी से शिक्षा ये मिलती है दोस्तों कि समय से पहले कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। कोशिश करने से बड़ी से बड़ी मुसीबत से निपटा जा सकता है। इसी के।